Hello dear students, welcome to all of you in Jeevan education online platform. Last class में हम डिस्कस कर रहे थे excretory system के रिगार्डिंग और excretory system के रिगार्डिंग अपने डिस्कस किया था लास्ट क्लास में उसके डेफिनेशन और कुछ जो अपने बॉडी के अंदर एक्सक्रिएटरी ऑर्गन्स प्रेजेंट होते हैं, यानी कि उत्सर्जन तंत्र और उत्सर्जन तंत्र के बारे में उत्सर्जन का डेफिनेशन परिभाषा आपने देखा था, उसका एक्चुअल मीनिंग क्या होता है वो अपन ने देखा था। और साथ ही हमने देखा था कि कौन-कौन से ऑर्गन है, कौन-कौन से अंग हैं हमारी बॉडी में जो उत्सर्जन का काम करते हैं और उत्सर्जन में वो क्या-क्या उत्सर्जी पदार्थ यानी अपशिष्ट पदार्थ है उनको बॉडी से बाहर निकालते, निकाले, मतलब निकालते हैं। तो उन सब के बारे में अपन ने एक ब्रीफली स्टडी किया था लास्ट क्लास में। और आज excretory system का अपन सेकेंड सेशन स्टार्ट कर रहे हैं, यानी उसका सेकेंड पार्ट अपन डिस्कस करेंगे, जिसके अंदर अपन kidney को मोस्ट ऑफ दी अपन डिस्कस करेंगे कि kidney क्या है, kidney के अंदर क्या-क्या होते हैं, kidney का साइज क्या है, kidney का वेट क्या है, कितनी किडनीज होती हैं, कहाँ पर होती हैं और किस तरीके से उनकी लोकेशन होती है। kidney के अलावा ureter और यूरिनरी ब्लेडर और urethra, इन सब के बारे में आज अपन डिस्कस करेंगे पूरी इस क्लास के अंदर। तो लास्ट तक बने रहना है, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर करते रहना है। अगर आप नए हैं चैनल पर, नए चैनल पर आए हो तो चैनल पर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना है, ताकि आगे भी आपको ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट और ऐसे ही लेटेस्ट और इम्पोर्टेंट टॉपिक आप तक पहुंच सके, ताकि आप इजीली इनको पढ़ सके और इजीली इन सबको समझ सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस सेशन को। तो हम डिस्कस कर रहे हैं excretory system के बारे में, यानी उत्सर्जन तंत्र के बारे में अपन इस क्लास के अंदर डिस्कस कर रहे हैं। और उसके अंदर लास्ट क्लास में हमने जो डिस्कस किया था उसको एक बार ब्रीफली और क्विकली मैं आपको रिवाइज करवाना चाहूँगा कि किस तरीके से अपन ने पढ़ा था। तो उसमें अपन ने पढ़ा था कि उत्सर्जन का जो एक्चुअल मीनिंग है, यानी एक्सक्रीशन का जो एक्चुअल मीनिंग है वो क्या है। कोई भी बॉडी में जो अपशिष्ट पदार्थ बनता है, यानी वेस्ट प्रोडक्ट जो भी बॉडी के अंदर बनता है, लाइक मेटाबॉलिक जो प्रोसेस होती है, उपापचयी जो क्रिया होती है, उसके रिजल्टेंट जो वेस्ट प्रोडक्ट बॉडी के अंदर बनते हैं। लाइक आपको मैंने Digestive system के अंदर पढ़ाया था कि फूड को आपने, आपने लिया, इनटेक किया, इनटेक करने के बाद स्टमक, स्टमक के बाद स्मॉल इंटेस्टाइन, लार्ज इंटेस्टाइन, और वहाँ पर उनका डाइजेशन हो जाता है कंप्लीटली। डाइजेशन होने के बाद उसका एब्जॉर्प्शन हो जाता है। रिमेनिंग जो पोर्शन बचता है, जो वेस्ट प्रोडक्ट होता है, जो अनडाइजेस्टेड फूड होता है, जिसका बॉडी के लिए कोई यूजफुल या बॉडी के लिए यूजफुल नहीं है, वो बॉडी के लिए हार्मफुल हो सकता है। इसीलिए वो क्या है, बॉडी के लिए वेस्ट प्रोडक्ट है, यानी अपशिष्ट पदार्थ हैं, और उसको बॉडी से एक्सक्रीट करना, बाहर निकालना ही क्या होता है, एक्सक्रीशन यानी उत्सर्जन होता है। ये अपन ने डेफिनेशन पढ़ी थी और डेफिनेशन के साथ ही अपन ने पढ़े थे इसके रिगार्डिंग कुछ ऑर्गन, कुछ अंग जो अपशिष्ट पदार्थों को बॉडी से बाहर निकालते हैं। जैसे कि आपने सबसे फर्स्ट वन पढ़ा था त्वचा, सबसे फर्स्ट वन पढ़ी थी आपने स्किन, जिसके अंदर अपन ने पढ़ा था पसीना यानी स्वेटिंग, सीबम ऑयली जो कलर हो जाती है, मतलब ऑयली हो जाती है आपकी स्किन, वो सीबम। उसके अलावा साल्ट यानी नमक जो इसके थ्रू एक्सक्रेट होता है। उसके अलावा अपन ने पढ़ा था फेफड़े यानी लंग्स, और उसके थ्रू अपन ने देखा था कार्बन डाइऑक्साइड और बलगम या स्पूटम जो एक्सक्रेट होता है। उसके अलावा हमने पढ़ा था इंटेस्टाइन यानी कि आंत्र, और आंत्र से जो अनपचा हुआ भोजन है वो एक्सक्रेट आउट होता है। उसके अलावा हमने पढ़ा था लीवर यानी यकृत, और यकृत में यूरिया साइकिल है जो कि स्टार्ट होती है, अमोनिया कन्वर्ट हो जाती है यूरिया के अंदर, ये अपन ने यूरिया के अंदर लीवर के अंदर पढ़ा था। उसके बाद हमने पढ़ा था kidney यानी वृक्क के बारे में, और वृक्क को मैंने आपको बताया था कि ये मुख्य उत्सर्जी पदा सॉरी मुख्य उत्सर्जी अंग है, यानी मेन excretory ऑर्गन माना जाता है kidney को, और kidney को अपन डिटेल से पढ़ने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को, और स्टार्ट करने के साथ ही सबसे फर्स्ट वन, जैसा कि आप सबको मैं हर सिस्टम को क्लियर करवाने से पहले कुछ डायग्राम दिखाता हूं, तो पहले आप डायग्राम देखिए, डायग्राम में समझने की कोशिश करें, उसके बाद अपन को इनके बारे में पढ़ेंगे कि किस, किस तरीके से ये प्रेजेंट होते हैं। तो सबसे फर्स्ट वन आप देखिए, ये kidney है, आपके सामने एक बॉडी सिस्टम है जो कि शो हो रहा है, आप देख रहे होंगे एक फसलियों का एक ढांचा है, उसके अंदर आप देख रहे होंगे कि ये ऊपर जो आपको दिख रहा है वो क्या है, हार्ट है, और हार्ट के रिगार्डिंग अपन पढ़ चुके हैं, तो ज़्यादा डिटेल से आपको लास्ट क्लास में मैंने आपको बता दिया था कि हार्ट किस तरह पे कहाँ पर होता है, किस तरीके से सिचुएटेड होता है, उसकी स्ट्रक्चर क्या होती है, सारा कुछ अपन पढ़ आए, तो इसको भी अपन ज़्यादा डिटेल से नहीं देखेंगे, वो आप वहाँ से देख लीजिएगा। उसके बाद नीचे आप देख सकते हैं तो ये दो किडनियाज है, यानी सबसे फर्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ क्लियर हो जाता है कि बॉडी के अंदर कितनी किडनीज होती है, तो ये पेयर में होता है यानी जोड़ी में होती हैं, यानी कि दो होती हैं, एक राइट साइड और एक लेफ्ट साइड, एक राइट साइड दूसरा लेफ्ट साइड, ये आपको याद रखना है। उसके अलावा जो आप देख पा रहे होंगे, one is in blue colour, second is in red colour. Blue colour की जो है वो मैंने बताया था कि ब्लू कलर यानी कि ब्लड वेसल्स हैं, और ब्लड वेसल्स यानी कि रक्त वाहिनियाँ जो अपन ने पढ़ी थी वो धमनियाँ और सिराएँ पढ़ी थी, यानी आर्टरीज और वेन पढ़ी थी। और उसके अंदर नॉर्मली मैंने आपको कहा था कि यदि रेडिश कलर यानी कि ऑक्सीजनेटेड प्योर ब्लड फ्लो हो रहा है, प्योर ब्लड है जो कि बह रहा है, तो वो क्या है, आर्टरी है यानी धमनियाँ है। और इम्प्योर यानी कि ब्लू कलर आपको दिख रहा है, इट मीन्स वो क्या है, वेन है यानी सिरा है। तो इट मीन्स समझ जाएंगे आप कि ये क्या है, दो आर्टरीज और वेन है। अब आर्टरीज वेन ये एक तो है एओर्टा की ब्रांच यानी एओर्टा से निकलने वाली, महाधमनी से निकलने वाली, और एक वेना केवा यानी महाशिरा जो कि बॉडी को सप्लाई करती है। वो आगे अपन डिटेल्स देखेंगे, यहाँ तक समझ आ गया होगा आई होप आपको। आगे चलते हैं अपन नेक्स्ट डायग्राम में। तो नेक्स्ट डायग्राम में चलने के साथ ही आप देख पा रहे होंगे इसमें और क्लियरली दिखाया हुआ है, आप देख सकते हैं ये दो किडनीज आपको दिख रही है, एक राइट साइड दूसरी लेफ्ट साइड में, और kidney के साथ ही ये दो ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर आपको दिख रही होगी दोनों तरफ आप देख सकते हैं। तो ये क्या है, ये है ureter, ये है ureter यानी मूत्रनलिया। उसके अलावा आप नीचे देख सकते हैं नीचे देख सकते हैं आप, ये आपका गो यूरिनरी ब्लेडर है। ध्यान रहे इसको गोल ब्लेडर ना समझे, गोल ब्लेडर आपके लीवर के पास होता है और लीवर के पास जो गोल ब्लेडर होता है उसका फंक्शन होता है, उसका काम होता है जो भी बाइल बनता है यानी पित्त रस बनता है उसको स्टोरेज करना, उसको संग्रहित करके रखना। वो गोल ब्लेडर अपन ने Digestive system के अंदर देखा था और वहाँ पर मैंने आपको डिटेल से बताया था। तो जो पहले पढ़ चुके हैं उसको अपन ज़्यादा डिटेल से नहीं देखेंगे क्योंकि प्रीवियस क्लास में आपने सबको, उन सबको पढ़ लिया होगा डिटेल से, तो आई थिंक आप सबको याद होगा कि क्या पढ़ा था, कौन होता है। इट मीन्स जो गोल ब्लेडर है वो कहाँ पर होता है, किस तरीके से होता है। एक बलून लाइक स्ट्रक्चर मैंने आपको बताई थी, याद आई थिंक आपको याद है, और जिसको, जिसने अच्छे तरीके से पढ़ा है उसको याद होगा किस तरीके से अपन ने उसको पढ़ा था। तो ये यूरिनरी ब्लैडर है, ठीक है। आगे चलते हैं, लेकिन एक बात और ध्यान रखिए, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये वाला जो पोर्शन आप देख रहे हो दोनों किडनीज के ऊपर एक ट्रायंगुलर इन शेप में यानी तीन त्रिभुज के समान एक छोटी सी स्ट्रक्चर दिख रही है येलोइश कलर में जो आपको दिख रही है, डिफ्रेंशिएट करके बताया हुआ है। ये है आपकी अधिवृक्क ग्रंथि यानी एड्रिनल ग्रंथि, जो कि सुप्रा renal ग्रंथि के नाम से भी जानी जाती है, जो कि kidney, दोनों किडनी के ऊपर होती है, ट्रायंगुलर इन शेप में यानी त्रिभुज आकार में होती है और दोनों kidney के ऊपर होती है, इसलिए इन्हें सुप्रा renal ग्लैंड बोलते हैं। सुप्रा मतलब ऊपर, renal मतलब kidney. तो आपको मैंने पहले भी बताया था लास्ट क्लास में भी कि kidney को renal भी बोला जाता है, इसलिए excretory system को renal system के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। तो यहाँ तक आप सबको समझ आ गया होगा। आगे चलते हैं अपन, आगे चलते हैं नेक्स्ट डायग्राम में, और क्लियरली आपको दिख रहा होगा इजीली, सेम वही डायग्राम में आपको देख सकते हैं। ये दो किडनीज आप देख पा रहे होंगे, दोनों किडनीज। उसके बाद ये यूरिनरी ब्लेडर है, आप देख रहे, देख रहे होंगे, और इसके नीचे एक ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर नीचे जा रही है, वो यूरिनरी urethra होता है, वो urethra होता है। और उसके साथ ही ये ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर है, ureter होती है यानी मूत्र नलिया होती है, और इसके ऊपर ये एड्रिनल ग्रंथि है, अधिवृक्क ग्रंथि, जो इनके सब दोनों किडनीज के ऊपर एक एक होती है। उसके अलावा ये ब्लू कलर में आपको जो दिख रही है, जो ब्लू कलर में आपको दिख रही है वो वेन है, और जो रेड रेडिश कलर में आपको दिख रही है, रेडिश कलर में जो आपको दिख रही है वो आर्टरी है, ठीक है, यानी धमनियां है। आगे चलते हैं अपन नेक्स्ट डायग्राम में, ये समझ आ गया होगा आपको, ये देख सकते हैं आप urethra, यूरिनरी ब्लैडर और ureter और kidney, ये मोस्ट ऑफ दी इसके मेन ऑर्गन है। आगे चलते हैं नेक्स्ट डायग्राम में और क्लियरली आपको समझ आएगा। देखने की कोशिश करें, ये डायग्राम आपको कोरिलेट करेगा आपके Digestive system से। देखने और समझने की कोशिश करें, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चंस आपके रिगार्डिंग, और ये चैप्टर और ये टॉपिक आपके एग्जाम के रिगार्डिंग काफ़ी इंपॉर्टेंट है।
देख सकते हैं आप इजीली। देखिए यहाँ पर ये दो किडनीज हैं, इजीली आप देख पा रहे होंगे दोनों किडनीज हैं। और ये यूरिनरी ब्लैडर है, इसके नीचे जो ये ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर दिख रही है ये urethra है। उसके अलावा ऊपर जाकर देखेंगे तो ये दो सुप्रा renal ग्रंथि यानी कि एड्रिनल ग्रंथि, उसके साथ ही आप देख पाएंगे जस्ट इसके ऊपर जो राइट kidney है जस्ट उसके ऊपर ये ट्रायंगुलर इन शेप में लीवर है। तो यहाँ से क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि देखो आप यहाँ से कंपेयर कर सकते हैं, आप यहाँ से कंपेयर कर सकते हैं। यदि लाइन अपन ड्रॉ करते हैं तो जो राइट kidney होती है वो लोअर होती है लेफ्ट kidney से, यानी कि राइट kidney लेफ्ट kidney से थोड़ा नीचे की तरफ होती है। रीजन क्या है आप देख पा रहे होंगे, इसके ऊपर लीवर है यानी यकृत है, और ये यकृत है इसके जगह को या इसको थोड़ा दबा देती है, इसलिए ये थोड़ी नीचे होती है और ये लेफ्ट kidney थोड़े ऊपर होती है। ये क्वेश्चन आपको याद रखना है, क्यों होती है, क्योंकि उसके ऊपर लीवर होता है, इसके जस्ट अबव साइड पे क्या होता है, लीवर होता है, इसीलिए ये थोड़ा नीचे होती है। ठीक है, उसी के साथ ही आपको यहाँ देख सकते हो ये आपकी बड़ी आंत जो अपन ने Digestive system में पढ़ा, ये देख सकते हैं आप, ये भी इसके साइड इसके साथ साथ ही है, आप देख पा रहे हैं। ठीक है, तो ये इजीली आपको समझ आ गया होगा। आगे चलते हैं अपन नेक्स्ट डायग्राम में। देखिए ये सारे डायग्राम आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यदि आपको डायग्राम समझ आ गया है तो ये जो चिप सिस्टम है आपका इजीली बहुत ही सम, बहुत ही, बहुत ही अच्छी तरीके से आपको समझ आ जाएगा। जैसे कि मैं हर बार आपको कहता हूँ, यदि आपको डायग्राम क्लियर है, किस तरीके से ऑर्गन होते हैं, किस तरीके से उनके स्ट्रक्चर होती है, यदि वो क्लियर है तो ये सिस्टम बहुत ही इजीली समझ आ जाएगा। डायग्राम यानी ऑर्गन आपको समझ आ गया तो 50% इसका सिस्टम है आपको ऑटोमेटिकली समझ आ गया। ठीक है, तो देख सकते हैं इसमें और क्लियरली आप देख पा रहे होंगे, ये दो किडनीज दोनों तरफ राइट और लेफ्ट kidney, ये थोड़ा लोअर होती है, ये थोड़ा अपर होती है, आप देख सकते हैं। उसके अलावा ये दो, दो ureters, ठीक है, यानी ये दो kidney यानी वृक्क हिंदी में बोलते हैं इसको, और ये दो ureters आप देख रहे होंगे ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर, ये दो ureter जिनको मूत्र नलिया बोलते हैं। उसके अलावा ये गोल ब्लेडर जो बलून लाइक स्ट्रक्चर आप देख पा रहे होंगे, ये गोल सॉरी यूरिनरी ब्लेडर है। ठीक है, कौन सा ब्लेडर है, यूरिनरी ब्लेडर है, और यूरिनरी ब्लेडर को मूत्राशय बोला जाता है। और इसके नीचे जो हल्का सा ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है, ये urethra है जिसको मूत्र मार्ग कहा जाता है। ये आपको याद रखना है, इसको आपको भूलना नहीं है। ठीक है, आई थिंक डायग्राम क्लियर हो गया होगा। ओके, आगे चलते हैं अपन नेक्स्ट डायग्राम में। बहुत ही इजीली इसमें भी बहुत ही अच्छी तरीके से आपको शो हो रहा है, और अब तो अब तक आपको सारे डायग्राम क्लियर हो चुके होंगे। तो इस डायग्राम में आपको नेम वाइज आप देख सकते हैं, फटाफट से देख लीजिए कौन कौन से ऑर्गन है। सबसे फर्स्ट वन ये renal ठीक है, आर्टरी वेन की अभी बात करेंगे। तो ये किडनीज है दो, ठीक है, ये लोअर है, ये अपर है, आप देख सकते हैं ये थोड़ी नीचे होती है राइट kidney, मैंने आपको बार बार बता रहा हूँ, याद रखें क्यों होती है, क्योंकि इसके ऊपर यकृत होता है यानी लीवर होता है। उसके अलावा ये दो ureter आप देख सकते हैं, दो ureter. उसके अलावा ये urethra है, सॉरी ये ब्लैडर है, यूरिनरी ब्लैडर है, और ये urethra है इसके नीचे, जस्ट नीचे इसका क्या है, urethra है। इसमें यूरिन स्टोर होता है और urethra के थ्रू यूरिन का एक्सक्रेशन किया जाता है। ठीक है, तो ये आई थिंक समझ आ गया होगा। और ये आर्टरी और वेन आपको देख रहे होंगे, आर्टरी और vein, blue colour is vein और red is colour in artery. Artery कौन सी, अओर्टा। और अओर्टा अपन पढ़े थे, सबसे बड़ी आर्टरी है ये पूरे बॉडी की, यानी महाधमनी इसको बोलते हैं, महाधमनी इसको बोलते हैं। और ये वेना केवा यानी कि महाशिरा है। ठीक है, ये किडनियों को ही सप्लाई नहीं करती, बट बल्कि क्या करती है, पूरी बॉडी को सप्लाई करती है। यानी कि वेना केवा दो होती है, मैंने आपको बताया, सुपीरियर और इंफीरियर, निचले भाग से महाशिरा और ऊपरी भाग से महाशिरा। वैसे अओर्टा है तो ये अओर्टा और ये वेना केवा यानी कि महाधमनी और महाशिरा अपनी पूरी बॉडी में सप्लाई के लिए रेस्पॉन्सिबिलिटी होती है, ना कि kidney. देखो kidney में भी एक ब्रांच जा रही है, बल्कि एक ही ब्रांच जा रही है, पूरी नहीं जा रही है, आगे जो रिमेनिंग ऑर्गन है उन तक भी ये ब्रांच जाएगी। तो इसका मतलब ये नहीं समझे कि ये जो आपको दिख रही है आर्टरी और वेन, ये केवल kidney के लिए है, नहीं है, ये पूरी बॉडी के लिए है। इसमें भी देखो छोटी सी ब्रांच जा रही है, आप देख पा रहे होंगे यहाँ से इजीली आप समझ पा रहे होंगे। ठीक है, और एक क्वेश्चन यहीं से आप देख सकते हैं, यहीं से याद रखिए, kidney का वो भाग देखिए आप यहाँ से, ये kidney है आपकी, ये kidney है, इसके अंदर दो सरफेस आपको दिख रही होगी, दो सरफेस आपको दिख रही होगी। अपन ने पढ़ा था दर्पण, और दर्पण के अंदर देखा था एक होता है कॉनकेव या कॉन्वेक्स, दूसरा होता है कॉन, एक सॉरी एक होता है कॉनकेव, दूसरा होता है कॉन्वेक्स, यानी कि अवतल दर्पण और उत्तल दर्पण। तो इसका जो बाहरी पृष्ठ है वो उत्तल दर्पण का होता है, उत्तल दर्पण होता है, जो अंदरी पृष्ठ है, अंदर वाला है वो, ठीक है, बाहरी क्या होता है, कॉन्वेक्स होता है, और अंदर वाला क्या होता है, कॉनकेव होता है। ये आपको याद रखना है, इजीली समझ आ जाएगा आपको, समझने की कोशिश करें। डायग्राम अपन ने पहले पढ़े हुए हैं, दर्पणों के बारे में अपन पहले पढ़ चुके हैं। आगे देखिए नेक्स्ट डायग्राम, इसमें भी kidney आपको शो हो रहा है, ureters आपको शो हो रहा है, वेना केवा शो हो रहा है और एओर्टा शो हो रहा है। उसके अलावा यूरिनरी ब्लैडर है और urethra है। इजीली समझ सकते हैं आप इस डायग्राम को। आगे देखिए नेक्स्ट डायग्राम में, तो नेक्स्ट डायग्राम में भी आप बहुत ही अच्छी तरीके से समझ सकते हैं। दो किडनीज, किडनीज के ऊपर दो ट्रायंगुलर इन शेप में एड्रिनल ग्रंथि, एड्रिनल ग्लैंड, और नीचे ureters है दो, और नीचे ureter के बाद यूरिनरी ब्लैडर और फिर urethra. इजीली समझ आ रहा होगा। अब देखिए अब मोस्ट ऑफ दी डायग्राम लिया है kidney का, केवल kidney को समझने की कोशिश करना आप, अभी डिटेल से पढ़ेंगे, डोंट वरी, लेकिन पहले डायग्राम देख लीजिएगा। ये किडनीज है, ठीक है। किडनीज कितनी होती हैं ये आपको याद रखें, तो किडनीज दो होती हैं, ठीक है। किस शेप की होती है kidney आप सबको पता चल गया होगा अभी तक किस शेप की है। आपने सेम खाया, सेम का जो बीज होता है उसके सेप, उसके शेप की ये होती है, यानी सेम के बीज के जैसी या सेम के जैसी ये कह सकते हैं, तो इसके जैसी ये होती है, सेम के बीज जैसी नॉर्मली कहते हैं इसको, यानी सेम तक सेम की जैसी ये होती है। डायग्राम के अकॉर्डिंग आपने देखा होगा ऐसा डायग्राम कहीं कहीं, ठीक है, यानी सेम जो खाया होगा तो आपको लगा होगा कि हाँ हाँ ऐसा ही होता है, ठीक है, तो इजीली समझ आ रहा होगा। अब इसके अंदर यदि अपन पार्ट की बात करें kidney के पार्ट की, तो बेसिकली जो kidney है उसको दो भागों में बांटा हुआ है। बेसिकली जो kidney है उसको दो भागों में बांटा हुआ है। फर्स्ट वन जो kidney आपको दिख रही है, फर्स्ट वन जो आपको पोर्शन दिख रहा हुआ है, ये बाहर वाला जो पोर्शन आपको दिख रहा हुआ डार्क डार्क रेडिश जो हल्का सा आपको दिख रहा है, ये डार्क डार्क जो स्पेस दिख रहा है ये होता है इसका कोर्टेक्स पार्ट। कौन सा पार्ट? कोर्टेक्स पार्ट, यानी कि इसको ये क्या है, खुद क्या है, kidney को क्या कहते हैं, renal कहते हैं, और renal कहते हैं तो ये बाहर वाला जो पोर्शन है ये कोर्टेक्स पार्ट है, यानी renal कोर्टेक्स कहते हैं इसको। उसके अलावा जो अंदर वाला पार्ट है जिसके अंदर ये पिरामिड्स आपको दिख रहे हैं, ये पिरामिड्स वाला जो पोर्शन होता है वो मेडुला होता है, renal मेडुला। यानी बेसिकली दो टाइप में इनको डिवाइड किया, एक तो renal कोर्टेक्स जो बाहर वाला है और अंदर वाला जो renal मेडुला है। आई थिंक सबको समझ आ गया होगा, दो पार्ट्स है, बाहर वाला एक अंदर वाला। बाहर वाले को कोर्टेक्स कहा है, अंदर वाले को मेडुला कहा है। आई थिंक क्लियर हो गया होगा, ठीक है। आगे चलते हैं तो इसके अंदर जो ये पिरामिड्स हैं, ये पिरामिड्स हैं, आप देख रहे होंगे ये जो पिरामिड्स हैं एक kidney के लिए अंदर जो पिरामिड्स होते हैं अप्रोक्सीमेटली टेन पिरामिड्स नॉर्मली एक kidney के अंदर प्रेजेंट होते हैं। और ये पिरामिड्स आगे अपन डिटेल से देखेंगे। ये पिरामिड्स आप देख रहे होंगे कितने हैं, एटलीस्ट नाइन और टेन पिरामिड्स इसके अंदर होते हैं दोनों किडनीज के अंदर, अलग अलग देख सकते हैं आप दोनों किडनीज में। और यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि इस तरीके से ये ureter निकल कर आ रहा है, ये ureter निकल कर आ रहा है। और यहाँ से एक बात और याद रखें, देखिए ये वाला जो पोर्शन है ये हल्का सा अंदर धसा हुआ आपको लग रहा है, इट मीन्स यहाँ से आर्टरीज और वेन भी जा रही है, यहाँ से आर्टरीज और वेन भी एंट्री कर रही है, आर्टरीज और वेन भी एंट्री कर रही है। और साथ ही, साथ ही यहाँ से जो यूरिनरी सॉरी ureter है वो भी एंट्री कर रहा है। तो ऐसा पोर्शन kidney का वह पार्ट जहाँ से आपकी आर्टरी और वेन है जो कि एंट्री करती है, और ureter है जो एंट्री करता है, हमने एग्जिट करता है, ये वाला जो पोर्शन है वो renal हाइलम कहा जाता है। क्या कहा जाता है याद रखें आपको, renal हाइलम, यानी ऐसा पोर्शन जहाँ पर थोड़ा सा आपको खांच लगा, खांच जैसी लगेगी, यानी खड्डे टाइप में लगेगा, और वहाँ से आपकी आर्टरी और वेन है जो कि एंट्री करती है। और इस वाले जो पोर्शन को, ये पोर्शन आप देख रहे होंगे, ये जो पोर्शन है इसको कहा जाता है renal हाइलम। क्या कहा जाता है? renal हाइलम, यानी प्रवेश द्वार आप कह सकते हैं आर्टरी और वेन के लिए।
ठीक है, आई थिंक यहाँ तक क्लियर। आगे चले अपन नेक्स्ट, नेक्स्ट देखेंगे तो इस तरीके से आप देख पा रहे होंगे, जैसा कि मैंने आपको बताया कि इस तरीके से एक kidney है, सिंगल kidney आपके सामने रखी है। तो आई थिंक यहाँ तक आपको समझ आ रहा होगा। अब मैं आपको बताऊं kidney के रिगार्डिंग, तो kidney के रिगार्डिंग कौन-कौन से पॉइंट आपको याद रखने हैं। सबसे फर्स्ट वन आपको पॉइंट याद रखना है, what is a nephrology. Question आता है एग्जाम में कि नेफ्रोलॉजी का मीनिंग क्या होता है। कंपिटेटिव एग्जाम्स में काफी बार क्वेश्चंस आया हुआ है। नेफ्रोलॉजी क्या होता है, तो नेफ्रोलॉजी, नेफ्रो से मतलब आपको समझना है, अभी बताऊंगा नेफ्रो क्या होता है। नेफ्रो मतलब नेफ्रॉन, और नेफ्रॉन कहाँ पर प्रेजेंट होते हैं आपको याद रखना है। नेफ्रॉन जो है वो kidney का स्मॉलेस्ट यूनिट होता है, यानी कि सबसे छोटी जो इकाई है kidney की वो किसको कहा जाता है, नेफ्रॉन को कहा जाता है। इसलिए यदि kidney का अपन स्टडी कर रहे हैं तो वो नेफ्रोलॉजी कहलाता है। उसी के साथ यूरोलॉजी आपको याद रखना है। क्या याद रखना है, यूरोलॉजी। और यूरोलॉजी याद रखने के लिए आपको याद रखना है कि इसके अंदर किसकी स्टडी करते हैं, किसका अध्ययन करते हैं, तो वो urinary system का अध्ययन करते हैं। ठीक है, यहाँ तक आपको क्लियर हो गया वो दोनों डेफिनेशन। आगे चलते हैं तो kidney के रिगार्डिंग अपन बात करते हैं। तो kidney के रिगार्डिंग बात करने के साथ ही आप देखिए फटाफट से वापस मैं ऊपर आ जाता हूँ। kidney कितनी होती है आपको पता है, kidney कितनी होती है, अभी मैंने बार बार बताया आपको कि kidney है जो कि कितनी होती है, कितनी होती है, तो आपको याद रखना है kidney नंबर में दो होती हैं। यहाँ से इजीली आप देख पाएंगे kidney कितनी होती है, kidney नंबर में दो होती है। इजीली देखिए, एक राइट kidney और एक लेफ्ट kidney. तो फर्स्ट क्वेश्चन आपको यही याद रखना है, ह्यूमन बॉडी के अंदर kidney कितनी होती है, तो दो होती है, एक राइट साइड पे और एक लेफ्ट साइड पे। इजीली बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, लेकिन काफ़ी बार पूछा हुआ है। ठीक है, तो आपने काफ़ी मूवीज़ वगैरह में भी देखा होगा कि किडनीज दो होती है। कोई ज़्यादा अल्कोहलिज्म करता है, अल्कोहल पीता है, शराब पीता है, तो उसकी एक kidney ख़राब हो जाती है, या कभी-कभी दोनों ही फेल होने के चांसेस आ जाते हैं, तो फिर kidney ट्रांसप्लांट किया जाता है। आपने काफ़ी अलग-अलग मूवीज़ वगैरह में भी देखा होगा। तो आपको ये याद रखना है, किडनीज कितनी, दो किडनीज होती है। ठीक है, उसके अलावा किडनीज के बाद कौन से पार्ट होते हैं, तो वो आप देख सकते हैं ureter, जिसको मैंने आपको बताया मूत्र नलिया। उसके अलावा यूरिनरी ब्लैडर, जिसको मूत्राशय और नीचे मूत्र मार्ग होता है। अभी अपन डिटेल केवल kidney की पढ़ेंगे, ठीक है, इनके बारे में बात करें, बाद में बात करेंगे। तो पहले kidney की अपन बात करें तो kidney दो होती है, एक राइट साइड दूसरी लेफ्ट साइड पे। इसकी शेप कैसी होती है, यानी कि किस आकार की होती है, तो आप याद रखिए इंग्लिश में बात करें तो ये बीन शेप होती है। किस शेप की, बीन शेप की। और हिंदी में यदि इसी क्वेश्चन को कहें तो ये सेब के आकार की होती है या सेब के बीज के आकार की ये होती है। ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है कि kidney का आकार कैसा है, तो kidney का साइज कैसा है वो आपको पता रखना है, याद रखना है। बीन शेप होती है, बीन शेप होती है kidney, और हिंदी में इसी को कहा जाए तो सेब के जैसी होती है, सेब के बीज के जैसी ये kidney होती है। ठीक है, उसके अलावा आगे अपन बात करें तो kidney kidney के बारे में देखें तो kidney का यदि मेजरमेंट अपन करते हैं, मेजरमेंट से मतलब इसका हम परिमाप माप अपन देखते हैं, तो एक kidney की जो लंबाई होती है, एक kidney, सिंगल kidney की बात करें अपन, दोनों की अलग अलग होगी। एक kidney की जो लंबाई होती है वो आपको याद रखना है टेन सेंटीमीटर होती है। kidney की लंबाई जो होती है वो टेन सेंटीमीटर होती है, ठीक है, टेन सेंटीमीटर लंबाई होती है kidney की। उसके अलावा उसके बाद उसकी ब्रीथ बात करें या विड्थ बात करें, चौड़ाई बात करें तो वो होती है पाँच सेंटीमीटर। कितनी होती है? पाँच सेंटीमीटर। और उसके अलावा अपन उसकी मोटाई बात करें, ठीक है, तो वो होती है तीन सेंटीमीटर। यानी थिकनेस यदि अपन बात करें, मोटाई यदि अपन बात करें तो होती है तीन सेंटीमीटर। तो आपको नॉर्मली याद रखना है kidney की लंबाई चौड़ाई ऊंचाई कितनी होती है, लंबाई चौड़ाई ऊंचाई या लंबाई चौड़ाई मोटाई कितनी होती है, तो आपको याद रखना है लंबाई होती है दस सेंटीमीटर, चौड़ाई होती है पाँच सेंटीमीटर, ऊंचाई या मोटाई होती है तीन सेंटीमीटर। तो ग्यारह सॉरी ग्यारह सेंटीमीटर है ना, लेंथ है ग्यारह सेंटीमीटर, उसके बाद उसकी चौड़ाई है पाँच सेंटीमीटर और उसकी मोटाई या ऊंचाई देखें तो वो तीन सेंटीमीटर, ठीक है। आई थिंक समझ आ गया होगा। तो नॉर्मली आपको याद रखना है ग्यारह पाँच तीन, ठीक है, ग्यारह पाँच तीन आपको डायरेक्टली याद रख लेना है। और आपको इस तरीके से भी इसको लिख सकते हैं, eleven multiply by five multiply by three centimetre, यानी कि इनके पीछे सेंटीमीटर मान सकते हैं, अब सब सेंटीमीटर में है तो ग्यारह पाँच और तीन, इलेवन फाइव और तीन, ये इसका मेजरमेंट है kidney का, ठीक है। kidney की लंबाई चौड़ाई ऊंचाई मैंने आपको बताई। उसके बाद आपको याद रखना है kidney का जो वेट होता है, सिंगल kidney की मैं बात कर रहा हूँ, kidney का जो वेट होता है यानी वजन होता है, तो अप्रोक्सीमेटली आपको याद रखना है 150 ग्राम इसका वेट होता है। एक kidney का जो वजन होता है वो डेढ़ सौ ग्राम होता है। अब वो 140 भी हो सकता है, किसी में 45 भी हो, 145 भी हो सकता है, किसी में 130 भी हो सकता है। वो वरी करता है ह्यूमन की बॉडी पर कि किस तरीके से उसकी बॉडी है, किस तरीके से उसका न्यूट्रिशन है और किस तरीके से उसका पोषण है, किस तरीके से उसकी बॉडी बिल्डिंग है, वो आप उसके अकॉर्डिंग एक kidney का है वजन है थोड़ा बहुत वरी करता है, यानी चेंजेस रहता है। यदि कमज़ोर आदमी है तो उसके अंदर जो kidney है वो कम वजन वाली होगी, और अच्छा मतलब हैवी बॉडी वाला है तो उसके अंदर थोड़ी kidney भारी हो सकती है। तो नॉर्मली एवरेजन में आपको कह रहा हूँ कि 150 ग्राम kidney का वजन होता है, 150 ग्राम एक kidney का वजन होता है, तो दोनों को मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो तीन सौ के जी, सॉरी तीन सौ ग्राम हो जाती है, ठीक है। सिंगल kidney की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो मैंने बात की kidney कितनी होती है, दो होती हैं। सेब की बात करी कि सेब के आकार की होती है या सेब के बीज के आकार की होती है।
तीसरी बात करें कि इसका मेजरमेंट क्या होता है, लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई या मोटाई, वो अपन ने बात करी कि ग्यारह पाँच तीन सेंटीमीटर होती है। उसके अलावा इसके बाद अपन ने इसके वजन की बात करें तो डेढ़ सौ ग्राम होती है, यानी एक सौ पचास ग्राम एक kidney का वजन होता है, वो मैंने आपको बताया। उसके अलावा इसके अंदर आपको एक और क्वेश्चन याद रखना है कि जो kidney है वो कहाँ पर पाई जाती है। kidney है जो कहाँ पर पाई जाती है, तो आपको याद रखना है kidney है जो कि एब्डोमिनल कैविटी में पाई जाती है। कहाँ पर पाई जाती है? एब्डोमिनल कैविटी यानी कि उदर गुहा में पाई जाती है। कहाँ पर पाई जाती है kidney? कहाँ पर पाई जाती है? उदर गुहा में पाई जाती है। और उदर गुहा पाई जाती है मतलब फ्रंट साइड पे होती है या बैक साइड पर होती है? तो आपको अभी डायग्राम दिखाया था मैंने, आपको एक बार बता दूं वो डायग्राम, ये वाला डायग्राम देखने की कोशिश करें किस तरीके से आपको डायग्राम नज़र आ रहा है। तो इस डायग्राम में आपको समझ आ रहा होगा इजीली, जो आपकी kidney है वो आपकी जो kidney है वो पोस्टीरियर साइड में होती है, यानी पीछे की साइड में होती है। आगे की साइड में आपका जो Digestive system अपन ने पढ़ा था, पाचन तंत्र जो पढ़ा था, यानी कि आते आगे होती हैं और पीछे kidney होती है। ठीक है, किधर होती है kidney? पीछे की तरफ होती है। तो आपको याद रखना है kidney किधर होती है? पीछे की तरफ यानी पोस्टीरियर साइड में होती है, और एंटीरियर साइड में यानी आगे की तरफ आपका Digestive system होता है। इजीली डायग्राम में दिख रहा होगा, ये छोटी आंत, सॉरी बड़ी आंत है जो बाहर आगे की तरफ है और जो सिस्टम है वो पीछे की तरफ है। वो डायग्राम में हाईलाइट केवल आपको excretory system करवा रखा है, इसीलिए आपको लग रहा होगा कि आगे ये है पीछे ये है, मतलब इंटेस्टाइन वाला पार्ट है। तो ऐसा ना समझे, आगे की साइड पे इंटेस्टाइन वाला पार्ट होता है, ये पीछे की साइड पर होता है। ठीक है, आगे चलते हैं। तो इसके बाद अपन बात करें तो kidney है कौन कौन से उत्सर्जी पदार्थों को बॉडी से बाहर निकालती है, तो आपको मैंने पहले ही बताया, पहले ही बताया। जैसे कि मैं आपको बता दूं, एक तो होता है B U N, B U N से मतलब आप समझ सकते हैं ब्लड यूरिया और नाइट्रोजन, यानी कि ब्लड यूरिया नाइट्रोजन, यानी कि बॉडी के अंदर यदि यूरिया की मात्रा बढ़ जाती है, नाइट्रोजन के अपशिष्ट पदार्थ ज़्यादा बढ़ जाते हैं, तो भी इसके थ्रू बॉडी बॉडी से बाहर निकाले जाते हैं। उसके अलावा आपने नाम सुना होगा यूरिक एसिड का, जो मैंने लास्ट क्लास में बताया था, यूरिक एसिड भी बॉडी के थ्रू बाहर निकाला जाता है। उसके अलावा आपने नाम सुना होगा क्रिएटिनिन, क्रिएटिनिन भी एक अपशिष्ट पदार्थ है जो कि मसू जो आपकी मसल से बॉडी के अंदर जो मांसपेशियां हैं उनके द्वारा बनाया हुआ है, उनके द्वारा ये अपशिष्ट पदार्थ हैं जो कि उत्सर्जित होता है और इसको भी kidney के द्वारा बाहर निकाला जाता है। उसके अलावा आपने देखा होगा कि काफ़ी सारे आप जैसे कि सपोज कोई मेडिसिन लेते हैं, कभी-कभी आप कोई मेडिसिन लेते हैं और, और आप देखते हैं कि आपके जो यूरिन का कलर है वो चेंज हो जाता है। कभी-कभी देखा होगा आपने, ऐसा जनरली होता है, मेडिसिन का जो कलर होता है ना वैसा यूरिन आने लगता है और आपको लगता है कि कोई दिक्कत है, तो ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं। यदि उस टाइम आप कोई मेडिसिन ले रहे हो, कोई दवाई ले रहे हो, तो आपका यूरिन है उस दवाई के अकॉर्डिंग चेंजेस हो जाता है, लेकिन ज़रूरी नहीं है हर दवाई इस तरीके से चेंजेज ला सके।
ठीक है, इस तरीके से चेंजेस करें तो डोंट वरी। लेकिन आपको याद रखना है, ड्रग्स यदि आप ले रहे हैं यानी कि दवाइयाँ ले रहे हैं तो दवाइयों के अकॉर्डिंग कलर चेंज हो जाता है, हल्का सा कलर चेंज आ जाता है। ठीक है, तो ये वो भी एक्सक्रेट किसके थ्रू किया जाता है, उस उत्सर्जन किसके थ्रू किया जाता है, तो वो भी किडनीज के द्वारा ही किया जाता है। उसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन आपको यहाँ से याद रखना है कि आपकी लोअर kidney, एक kidney है जो कि नीचे होती है और नीचे कौन सी होती है, राइट kidney होती है, लेफ्ट kidney ऊपर होती है। क्यों होती है? क्योंकि इसके ऊपर एक क्या होती है, लीवर होती है। ये क्वेश्चन मैंने पहले भी बता दिया, अभी भी बता दिया, और डबल बार यदि मैं बता रहा हूँ, बार बार एक ही चीज़ को बता रहा हूँ, इसका मीनिंग ये नहीं है कि मैं आपको ऐसे ही बता रहा हूँ। वो क्वेश्चन एग्जाम में पूछे हुए हैं, अब वो कोई सा भी एग्जाम हो, आपके बोर्ड एग्जाम हो या कॉम्पिटेटिव एग्जाम हो, सभी में ही वो पूछे हुए क्वेश्चन है, इसलिए मैं उनको बार बार रिपीट कर रहा हूँ एक ही क्वेश्चन को, तो आपको याद रखना है। ठीक है, उसके बाद आगे चले अपन, तो आपसे एक क्वेश्चन मैं आपको सामने पुटअप करूंगा, आपको आंसर देना है कि जो आपको kidney दिख रही है, आपको मैंने डायग्राम अलग-अलग तरीके से डायग्राम दिखाई, ये देख सकते हैं आप, ये डायग्राम इजीली देखना, और मेरा क्वेश्चन यहीं से आपका है। ठीक है, ये क्वेश्चन है आपका, और मैं सॉरी डायग्राम है, और मैं आपसे क्वेश्चन कर रहा हूँ कि ये जो दो दोनों kidney है, दो किडनियाज आपके बॉडी के अंदर, ये दोनों किडनीज हैं, इन दोनों किडनीज पर कोई भी सपोर्ट आपको नहीं दिख रहा कि किसी से ये होल्ड हो रही हो। दो बलून लाइक स्ट्रक्चर आपको दिख रही है, बीन शेप यानी कि सेम के आकार की दो किडनीज आपको दिख रही हैं, इनके लिए कोई सपोर्ट नहीं है, फिर भी ये अपनी जगह पर ही रहती हैं। ये ना तो नीचे खिसकती है, ना ऊपर सरकती है, ना आगे ना पीछे, ये अपनी ही जगह पर रहती है। इसका रीजन क्या है? इसका रीजन क्या है, क्यों ये अपनी जगह पर फिक्स रहती हैं, ये अपनी जगह से ऊपर नीचे कैसे नहीं होती है? कोई भी सपोर्ट आपको नहीं दिख रहा है इसमें, कोई भी सपोर्ट नहीं रहता है। आपको दूसरे डायग्राम में दिखाऊं, देख सकते हैं आप यहाँ पर, ये, ये जो डायग्राम आपको दिख रहे हैं इसमें कोई स्पेसिफाई करके कोई डायग्राम सॉरी सपोर्ट नहीं लग रहा है इस पर, किसी चीज़ से ये होल्ड नहीं है, केवल ट्यूब जो, जो ट्यूब लगी हुई है ये ऊपर से निकल रही है, kidney के से अंदर निकल, kidney से ही निकल रही है। और जो ऊपर आपने देखा आर्टरीज और वेन, ये भी क्या है, आर्टरी और वेन है, तो ये भी कोई सपोर्ट नहीं दे रही, इसको कोई सपोर्ट नहीं है दोनों किडनीज को, फिर भी ये अपनी जगह पर इकट्ठी मतलब एक जगह कैसे रह सकती है? एक kidney अपनी जगह को छोड़ती क्यों नहीं है, यानी कि ऊपर नीचे कैसे नहीं होती है, डिस्टर्ब क्यों नहीं होती है अपनी जगह से? तो उसका रीजन आपको बताना है। फटाफट से comment सेक्शन खाली है, अपना आंसर दीजिए, उसके बाद इसका रीजन मैं आपको बताऊंगा। फटाफट से इसका आंसर दे दीजिए, जल्दी से आंसर देना है। सभी लोग जो भी देख रहे हैं फटाफट से इसका आंसर दीजिएगा, उसके बाद मैं आपको इसका आंसर बताऊंगा। कहीं ना कहीं आपने पढ़ा होगा इस बात को, कहीं ना कहीं सुना होगा कि kidney को कोई सपोर्ट नहीं है फिर भी वो अपनी जगह पर है, इसका रीजन क्या है फटाफट से बताना है, अपना अपना आंसर दीजिएगा, क्या इसका राइट आंसर हो सकता है। I think आप सबको इसका आंसर पता होगा।
चले, इसका आंसर मैं बताता हूँ। इसका आंसर है, ये जो दो किडनियाँ हैं, इनको बिल्कुल कोई सपोर्ट नहीं है। लेकिन आपको जो मैंने डायग्राम दिखाया था अभी, उस डायग्राम में समझने की कोशिश करें कि आपकी बॉडी के अंदर जो फैट टिश्यू होते हैं, जो फैट होता है, यानी renal fat कुछ इस प्रकार का यहाँ पर मसल्स पाई जाती हैं। कुछ ये जो आपको मसल्स दिख रही हैं, ये एक प्रकार की आपकी बॉडी के अंदर मसल्स पाई जाती है। आप सबको पता है बॉडी के अंदर काफ़ी सारी मसल्स हैं और मसल्स की संख्या मैंने आपको बताई हुई है सिक्स थ्री नाइन। आपकी पूरी बॉडी में इतनी संख्या में यानी कि तीन सौ उनतालीस मसल्स पाई जाती है आपकी पूरी बॉडी में। बोन्स की बात करें तो बोन्स यानी हड्डियों की बात करें तो 206 हड्डी आपकी बॉडी के अंदर पाई जाती है। और बच्चों की यदि अपन बात करें तो 270 पाई जाती है। 270 आपको यदि ऑप्शन कहीं आपको एग्जाम में मिले और ऑप्शन में नहीं मिले तो 300 आपको मान लेना है, बट 270 आपको फर्स्ट प्रायोरिटी पे आंसर देना है। ठीक है, बच्चों के अंदर बोल रहा हूँ। और बड़ों के अंदर की बात करें तो तीन सौ, सॉरी, दो सौ छः होती है हड्डियों की बात करें। और मांसपेशियों की बात करें तो तीन, छः सौ उनतालीस होती है। ये भी आपको याद रखना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो काफ़ी प्रकार की मसल्स होती है और ये मसल्स जो फैट है यहाँ पर, यही इन किडनियों को आगे पीछे हिलने नहीं देता है, अपनी जगह पर रखता है। ठीक है, तो इसका रीजन आपको समझ आ गया और क्यों एक जगह पर रहती है, क्योंकि मसल्स होती हैं और जो मसल्स होती है या फैट होता है यानी वसीय या वसाएँ होती है जो इनको अपनी जगह से हिलने नहीं देती है और इन वसाओं को नाम होता है, आपको याद रखना है renal fat, आपको याद रखना है renal fat यानी वृक्क वसाएँ। ठीक है, renal fat आपको याद रखना है, renal fat कभी भूलना नहीं है। इस क्वेश्चन का आंसर यही है कि ये renal fat यहाँ पर प्रेजेंट होता है, यानी वसीय ऊतक यहाँ पर प्रेजेंट होते हैं और मांसपेशियाँ भी प्रेजेंट होती है, इसलिए ये हिलती नहीं है, अपनी जगह पर रहती हैं। ठीक है, आई थिंक यहाँ तक आपको समझ आ गया हो। Kidney के रिगार्डिंग मैंने नॉर्मली ब्रीफली आपको बताया।